दीदी ओ दीदी, तो ममता बनर्जी भी कहती है अब तो खेला हो बे। लेबर लॉ भी वहां पर बहुत रिफॉर्म किए जा रहे हैं, सब्सिडीज गवर्नमेंट बहुत ज्यादा दे रही है। अड़तालीस से ज्यादा नेशनल हाईवेज वहां टच कर रहे हैं, छह से ज्यादा एयरपोर्ट है, रेल कनेक्टिविटी बहुत स्ट्रांग होती जा रही है। और हिमाचल इस बात को अच्छे से समझ गया कि भाई ये इंडस्ट्री तेजी से आगे बढ़ेगी। हम तो बाटी चूरमा भी खाते हैं ना, तो उसमें भी एक बार डॉक्यूमेंटेशन से सारा काम रूट होकर आ जाता है। डबल इंजन की सरकार उस स्टेट को तेजी से आगे लेकर जाती है। दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है Dr. Amit Maheshwari, मैं सीईओ एंड फाउंडर डायरेक्टर हूं मेटास ओवरसीज लिमिटेड कंपनी का। और आप लोग जानते हैं कि मेरी company stainless steel modular kitchen की मैन्युफैक्चरिंग करती है, हम एक्सपोर्ट भी करते हैं और आज पूरे भारतवर्ष में हम लोग अपना फ्रेंचाइजी नेटवर्क डेवलप कर रहे हैं। आपको पता है फ्रेंचाइजी नेटवर्क डेवलप करने के लिए हम क्या स्ट्रेटेजी अपनाते हैं, वो सीक्रेट आज मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। सबसे पहले जब हम कहीं भी फ्रेंचाइजी डेवलप करना चाहते हैं तो हम देखते हैं कि उस राज्य में उस स्टेट की स्टेट गवर्नमेंट की पॉलिसी क्या है, सेंट्रल गवर्नमेंट कैसे सपोर्ट कर रही है, ease of doing business वहां कैसा चल रहा है। इसी आधार पर हम प्लानिंग करते हैं कि पहले कहां फ्रेंचाइजी बनानी है। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं ease of doing business के पांच ऐसे राज्य, अगर आप इनमें से किसी भी राज्य में हैं या इन राज्यों के आसपास के राज्यों में भी हैं तो भी आपके लिए एक लॉटरी निकलने वाली है। तो सबसे पहला जो राज्य है ना वो है Gujarat. Ease of doing business में Gujarat का नाम सबसे पहला आता है। और Gujarat के बारे में तो आपने एक बात सुनी होगी, गुजराती से कभी भी पूछे ना केम छो, वो हमेशा कहेगा मजा मा। क्यों? क्योंकि वहां पर काम करने का ना मजा कुछ और है। और आप तो अमिताभ बच्चन को अगर देखेंगे ना, वो हमेशा कहते हैं,
अरे कुछ दिन तो गुजारिए Gujarat में।
क्योंकि Gujarat गवर्नमेंट ना बहुत सपोर्टिव है। और आजकल तो मोदी जी एक डायलॉग भी बहुत अच्छा मार रहे हैं, क्या
डबल इंजन की सरकार।
मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट। तो बात करते हैं वो कौन से ऐसे कारण हैं कि आपको Gujarat में बिजनेस करना चाहिए। तो सबसे पहला रीजन क्या है, आज देखिए हमारे भारत की सरकार ना पूरे विश्व में भ्रमण कर रही है, मतलब मोदी जी पूरे विश्व में घूम रहे हैं और हर जगह की सरकार को इनवाइट कर रहे हैं कि हमारे देश में आओ और यहाँ बिजनेस करो। तो एफडीआई के मामले में इक्यावन परसेंट जो एफडीआई है वो Gujarat में इन्वेस्ट हो रही है। वहां पर आगे बढ़ने की अपार संभावनाएं हैं। गवर्नमेंट की जो बिजनेस पॉलिसीज हैं वो भी बड़ी फेवरेबल है, मतलब व्यापारी को सपोर्ट करने के लिए वहां की सरकार हमेशा तैयार रहती है। और आप तो मोदी जी को देख लीजिए, वो हमेशा कहते हैं कि Gujarat business model, Gujarat business model,
Gujarat માં આ ડબલ એન્જિનનો પાવર.
क्योंकि उनको पता है कि Gujarat का जो बिजनेस मॉडल है ना वो सक्सेसफुल बिजनेस मॉडल है। और आप जानते हैं कि गुजराती जो है वो बिजनेस में बड़ा तेज होता है। क्यों? क्योंकि बचपन से ही बिजनेस को देखता आया है। दूसरा दो बेनिफिट वहां पर और है, एक तो ज्योग्राफिकल, क्योंकि वहां पर पोर्ट लगते हैं तो विदेश व्यापार करना बहुत आसान हो जाता है। दूसरा सेंट्रल गवर्नमेंट बहुत सपोर्ट करती है, जिसकी वजह से डबल इंजन की सरकार उस स्टेट को तेजी से आगे लेकर जाती है। और Gujarat एक बिजनेस का हब होने की वजह से ना बिजनेस ओनर्स का एक सेंट्रल पॉइंट बना हुआ है। अलग अलग कल्चर के लोग वहां पर आ रहे हैं और बिजनेस को डेवलप कर रहे हैं। ऐसे में Gujarat में अगर आप बिजनेस करते हैं तो वो कौन से टॉप ऐसे बिजनेस हो सकते हैं जो आपको बहुत अधिक बेनिफिट देंगे। उनमें सबसे पहला जो बिजनेस है ना वो डायमंड का बिजनेस है। अब बहुत सारे लोग कमेंट में कहेंगे सर हर आदमी डायमंड का बिजनेस थोड़ी कर सकता है।
दोस्तों, अगर डायमंड इंडस्ट्री आगे बढ़ेगी तो कौन कौन सी इंडस्ट्री जो डायमंड को सपोर्ट करती हैं? इंफ्रास्ट्रक्चर्स है, टूल्स हैं, मशीनरीज हैं, कंप्यूटर्स हैं, लैब्स हैं, लेंसेज हैं, वहाँ की सपोर्ट एंड सर्विसेज हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने के लिए पैसा चाहिए। इसके अलावा पेपर एंड टेक्सटाइल इंडस्ट्री भी Gujarat में तेजी से डेवलप हो रही है। अब टेक्सटाइल इंडस्ट्री हो, डायमंड इंडस्ट्री हो, तो टूल एंड इक्विपमेंट की तो जरूरत पड़ेगी ही पड़ेगी, तो टूल एंड इक्विपमेंट की इंडस्ट्री भी वहां बहुत तेजी से आगे बढ़ रही है। दूसरा, Gujarat एक कृषि प्रधान राज्य भी है, जिसकी वजह से वहां फर्टिलाइजर की डिमांड बहुत ज्यादा है। और Gujarat ना केवल अपने राज्य के लिए फर्टिलाइजर बना रहा है, बल्कि पूरे भारतवर्ष में, और ना केवल पूरे भारत में बल्कि पूरे विश्व में फर्टिलाइजर की सप्लाई कर रहा है। ऐसे में उस इंडस्ट्री में भी आप कदम रख सकते हैं। और फर्टिलाइजर्स के अलावा किसान भाइयों को फसल को बचाए रखने के लिए पेस्टिसाइड की जरूरत भी पड़ती है, तो पेस्टिसाइड का प्रोडक्शन Gujarat में बहुत ज़्यादा हो रहा है। साथ साथ डेयरी फार्मिंग, अब डेयरी फार्मिंग आप मत ही सोचना कि गाय भैंस पाल लो और उसी का काम करोगे। डेयरी फार्मिंग का मतलब है डेयरी इंडस्ट्री से संबंधित बहुत सारा व्यापार वहां किया जा सकता है। ट्रांसपोर्ट से संबंधित व्यापार, डेयरी प्रोडक्ट्स को लाना ले जाना, डेयरी प्रोडक्ट्स को सेल करने के लिए मार्केटिंग करना, उनकी प्रमोशन करना, कस्टमर के साथ डील करना, बहुत सारे ऐसे पैटर्न हैं जहां पर आप काम कर सकते हैं। अगर आप Gujarat या Gujarat के आसपास के किसी भी राज्य से है ना, तो आप Gujarat में आसानी से काम कर सकते हैं। आप देखिए दिल्ली में अगर हम बात करें तो लोग दिल्ली के अलावा यूपी, हरियाणा और Rajasthan से भी रोजाना आते हैं काम करने। तो कई बार क्या होता है, बॉर्डर के पास वाले लोगों को भी फायदा हो जाता है जब कोई स्टेट किसी बिजनेस को तेजी से डेवलप करती है। तो ये तो बात थी Gujarat के बारे में। अब अगला कौन सा राज्य है आप गैस कर सकते हैं? अगला राज्य है पश्चिम बंगाल। अब पश्चिम बंगाल में डबल इंजन की सरकार तो है नहीं, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट में जो सरकार है वो मोदी सरकार है और पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी। तभी तो मोदी जी भी कई बार बोल देते हैं दीदी ओ दीदी, तो ममता बनर्जी भी कहती है अब तो खेला हो बे, अब हम अपने राज्य को बिजनेस में टॉप बनाकर छोड़ेंगे। रसगुल्ला बड़ा फेमस होता है पश्चिम बंगाल का, फाइन। तो यहां बड़ा इंपॉर्टेंट है कि ऐसे कौन से कारण है जिसकी वजह से पश्चिम बंगाल में बिजनेस किया जाना चाहिए। ममता बनर्जी ने एक बहुत बढ़िया काम किया। क्या किया कि सिंगल विंडो सर्विस कर दी। अभी व्यापारी को व्यापार करने से पहले जितनी भी लाइसेंसिंग लेनी होती थी ना, वो अलग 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 डिपार्टमेंट में धक्के खा रहा है, कभी किसी डिपार्टमेंट में, कभी बैंक में, कभी जीएसटी में, कभी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में। उन्होंने बहुत बढ़िया सर्विस कर दी, सिंगल विंडो सर्विस बढ़ा दी। और 187 से ज्यादा स्टेट गवर्नमेंट ने रिफॉर्म कर दिए कि भाई हमारे स्टेट के लोगों को व्यापार करने में प्रॉब्लम ना हो। साथ साथ ई गवर्नेंस के माध्यम से एक बहुत बढ़िया सपोर्ट कर दी। ई गवर्नेंस क्या होता है कि ऑनलाइन सपोर्ट दे दी, डॉक्यूमेंटेशन चाहिए, लाइसेंस चाहिए, किसी का सर्टिफिकेशन चाहिए, तो ई गवर्नेंस के माध्यम से सारा काम हो जाएगा। और एक बहुत बढ़िया रूल उन्होंने निकाला, क्या, 15 डेज ऑनलाइन सपोर्ट सर्विस। यहां पर उन्होंने बहुत बढ़िया काम क्या किया, अगर डिपार्टमेंट ने 15 दिन में काम नहीं किया ना, तो डिपार्टमेंट को फाइन पे करना पड़ेगा, स्टेट गवर्नमेंट उसके ऊपर फाइन लगा देगी। ट्रेड लाइसेंस जल्दी से जल्दी व्यापारियों को मिले, ये ममता बनर्जी ने इस तरह से डिजाइन किया पूरा का पूरा बिजनेस प्लान, पूरा का पूरा स्टेट का एक रिफॉर्म करके रख दिया। फाइन। तो पश्चिम बंगाल में कौन से ऐसे बिजनेस हैं जो तेजी से फलेंगे फूलेंगे? आप जानते हैं पश्चिम बंगाल के लोग बहुत ज़्यादा ट्रेडिशन को पसंद करते हैं, तो फ्लोरिस्ट शॉप वहाँ पर हो गई। आप फूलों से संबंधित व्यापार करेंगे, चाहे उसका होलसेल कर लें, रिटेल कर लें, उसका इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर लें, ये बहुत बढ़िया काम वहाँ चलने वाला है। डायग्नोस्टिक सेंटर, इसकी डिमांड भी वहाँ तेज़ी से बढ़ रही है। क्यों? क्योंकि मेडिकल इक्विपमेंट और जो फैसिलिटीज़ थी ना पहले पश्चिम बंगाल में बहुत ज़्यादा नहीं थी, अब वो बहुत तेज़ी से बढ़ रही हैं। इसके अलावा पश्चिम बंगाल के लोग मछली खाने में बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। हर एक व्यक्ति नहीं खाता, लेकिन मैक्सिमम लोग वहाँ पर मछली खाना पसंद करते हैं। तो फिश फूड से संबंधित शॉप हो गई, उसका इंपोर्ट हो गया, उसका एक्सपोर्ट हो गया, ये बहुत अच्छे चलने वाला है। इसके अलावा फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री भी आजकल प्लांट लगाने के लिए पश्चिम बंगाल को बहुत बढ़िया मान रही है। पश्चिम बंगाल के लोग ना थोड़ा लग्जरी पसंद करते हैं, तो वहाँ पर टैक्सी, कार रेंटल, ये काम बहुत अच्छे से चल रहा है। साथ साथ पश्चिम बंगाल जिस तेज़ी से डेवलप हो रहा है ना, वहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक गुड्स की डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है। Latest mobile phone, latest gadgets, latest TV, FM, radio, इसके अलावा फ्रिज, माइक्रोवेव, अवन, जितनी भी लेटेस्ट गैजेट्स हैं ना, वो वहाँ पर सबसे ज़्यादा बिक रहे हैं, क्योंकि वहाँ पर लोगों की जो इनकम है वो तेज़ी से बढ़ रही है, जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉनिक कंजम्पशन भी ज़्यादा हो रहा है। तो दोस्तों ये तो वो बिजनेस थे जो आप पश्चिम बंगाल में कर सकते हैं। पश्चिम बंगाल के आसपास के राज्य से भी है ना, तो भी आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। गैस करो अगली स्टेट कौन सी होने वाली है। अगली स्टेट है Rajasthan. पधारो मारे देश, थे कहीं राजस्थानी हो कंबागणी। तो यहाँ पर Rajasthan की अगर बात करूं तो वो कौन से ऐसे रीजन है कि Rajasthan में बिजनेस का सेटअप किया जाना चाहिए। सबसे पहला कारण क्या है, सिंगल विंडो सर्विस इन्होंने भी कर दी। वो कहते हैं ना कि एक दूसरे को देख के इंस्पायर हो जाते हैं। उन्होंने देखा है जब West Bengal कर सकता है तो हम क्यों नहीं कर सकते, तो सिंगल विंडो सर्विस अच्छी कर दी। चौदह डिपार्टमेंट का सेटअप इस तरह से कर दिया कि एक काम करना है तो चौदह के चौदह डिपार्टमेंट में जो भी सर्टिफिकेशन चाहिए, जो भी लाइसेंसिंग चाहिए, एक बार डॉक्यूमेंटेशन से सारा काम रूट होकर आ जाता है। दूसरा, Rajasthan की थोड़ी सी एक प्रॉब्लम है कि वहां पर जो बिजली है, इलेक्ट्रिसिटी है, वो महंगी है। तो Rajasthan गवर्नमेंट ने कितना अच्छा प्लान बनाया, अगर आप वहां इंडस्ट्री लगाते हैं, अगर आप बिजनेस सेटअप करते हैं, तो जो भी इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन होगा उस पर आपको बेहतरीन रिबेट मिलेगी। तो रिबेट मैनेजमेंट की वजह से आज बिजनेस ओनर का एक मेन सेंट्रल ऑफ अट्रैक्शन बना हुआ है Rajasthan. Rajasthan में कौन कौन से बिजनेस हो सकते हैं? देखिए, हर एक स्टेट का ना एक कल्चर होता है। तो अगर Rajasthan की बात करें तो Rajasthan एक कल्चरल स्टेट है। कल्चरल स्टेट होने की वजह से ना वहां पर टूरिस्ट का बहुत बड़ा आना जाना लगा रहता है। तो वहाँ होम स्टे का बिजनेस, होटल इंडस्ट्री संबंधित बिजनेस और राजस्थानी मिठाइयों को बहुत पसंद करते हैं। हम तो बाटी चूरमा भी खाते हैं ना, तो उसमें भी कहीं ना कहीं बूरा और दही मिला लेते हैं। तो वहाँ पर क्या है, स्वीट शॉप का बहुत अच्छा चलन हो सकता है। स्वीट से संबंधित कोई भी बिजनेस आप करते हैं तो वो तेजी से फलेगा फूलेगा। Rajasthan में हैंडमेड ज्वेलरी का बड़ा फैशन है। आप देखिए राजस्थानी महिलाएं कितने मोटे मोटे सीपी, मोती, उससे संबंधित ज्वेलरी पहनते हैं और ज़्यादातर वो ज्वेलरी हैंडमेड होती है। तो Rajasthan में ना हैंडमेड ज्वेलरी से संबंधित बिजनेस भी फ्लरिश होगा, बहुत अच्छे चलेगा। साथ ही साथ Rajasthan को ना कहीं ना कहीं एक ऐसा राज्य भी माना जाता है जहां मसाले बड़े फेमस हैं, तो उन्हीं मसालों से बनता है बढ़िया अचार। Rajasthan का अचार पूरे वर्ल्ड में फेमस है, तो वहां पर आप अचार से संबंधित बिजनेस कर सकते हैं। उसकी मैन्युफैक्चरिंग है, उसकी ट्रेडिंग है, उसका एक्सपोर्ट है, बॉटलिंग है, लेबलिंग है, बहुत सारे काम है जो सेम इंडस्ट्री से जुड़े हुए होते हैं। साथ ही साथ स्पाइसेस का बिजनेस भी Rajasthan में बहुत फेमस है। आपने कई बार राजस्थानी मूवीज में देखा होगा ना, महिलाएं छत पे सुखा रही हैं बहुत सारी लाल मिर्च और फिर उनको इकट्ठा करके कूट रही हैं, तो वहां पर स्पाइसेस से संबंधित बिजनेस भी बहुत अच्छे से चलेंगे क्योंकि नेचुरली वहां पर काफी सारे स्पाइसेस मिलते हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट बात कि Rajasthan एक ट्रेडिशनल और टूरिस्ट प्लेस होने के साथ साथ वहां पर tour guide agency, transport services, taxi hiring, taxi on rent, ये सारे बिजनेस भी बहुत बढ़िया तरीके से वहां चलेंगे। इसलिए अगर आप Rajasthan या उसके आसपास के इलाके से भी हैं ना, तो आपको ज़रूरत है इन इंडस्ट्री में Rajasthan में अपना सेटअप बनाने के लिए डिसीजन लेने की। और एक बार आपने डिसीजन लिया ना और बिजनेस से संबंधित अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो मैं और मेरी पूरी टीम आपको हमेशा सपोर्ट करने के लिए तैयार हैं। सिर्फ कमेंट बॉक्स में लिख दो कि ये प्रॉब्लम है। दोस्तों ये तो बात रही कि वो कौन से ऐसे बिजनेस हैं Rajasthan में तेजी से फलेंगे फूलेंगे। Rajasthan की ना एक खास बात और है, और वो क्या है कि Rajasthan के लोगों को हमेशा ये कहा जाता है कि ये लोग जो होते हैं ना, राजस्थानी हो गए, मारवाड़ी हो गए, ये बड़े ईमानदार होते हैं। उनके साथ एक खास बात और है, और वो क्या है कि Rajasthan में लोग ट्रैफिक के नियमों का बहुत पालन करते हैं, लाइफ को हमेशा सेफ रखते हैं। ये बात थी Rajasthan के बारे में। अब बात करते हैं अगले राज्य के बारे में कि वो कौन सा ऐसा राज्य है जहां पर बिजनेस की अपार संभावनाएं हैं। वो है himachal pradesh। हिम के आंचल में बसा हुआ प्रदेश himachal pradesh। सबसे पहला कारण क्या है, एक तो industrial रेवोल्यूशन himachal pradesh में बहुत ज़्यादा हो रहा है। क्यों? क्योंकि वहां की गवर्नमेंट चाहती है कि यहां पर इंडस्ट्रीज लगें ताकि हमारा प्रदेश भी विकास की ओर बढ़ता जाए। लेबर लॉ भी वहां पर बहुत रिफॉर्म किए जा रहे हैं ताकि लेबर की प्रॉब्लम ना हो। सब्सिडीज गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा दे रही है, क्यों? ताकि वहां पर लोग industrial लैंड खरीदें, उनमें सब्सिडी मिलेगी, सेटअप लगाएं उसमें सब्सिडी मिलेगी, मशीन इक्विपमेंट खरीदें उसमें सब्सिडी मिलेगी, और जब बिजनेस रन करेंगे तो टैक्स में भी सब्सिडी मिलेगी। साथ ही साथ himachal pradesh एक ऐसा राज्य है जिसने पीएम हेल्पलाइन को बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया है ताकि कोई भी व्यक्ति कभी भी सीधा पीएम हेल्पलाइन के जरिए स्टेट से सपोर्ट ले सके। और ग्लोबल इन्वेस्टर्स की लीड को जनरेट करने के लिए भी हिमाचल ने सारी प्लानिंग की है, जिसकी वजह से हिमाचल में बिजनेस तेजी से फल फूल रहे हैं। अब कौन सी ऐसी इंडस्ट्री है जो आपको himachal pradesh में शुरू करनी चाहिए? ई वेस्ट की रिसाइकलिंग एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन चुकी है और हिमाचल इस बात को अच्छे से समझ गया कि भाई ये इंडस्ट्री तेजी से आगे बढ़ेगी, तो ई वेस्ट रिसाइकलिंग की इंडस्ट्री भी himachal pradesh में बहुत तेजी से बढ़ रही है, अच्छी अपॉर्चुनिटी है। अगली है फ्लोरिकल्चर, मतलब कि जैसे कहते हैं ना एग्रीकल्चर, आप फसल पैदा कर रहे हैं, वैसे ही आप फूलों को पैदा कर रहे हैं, आप फ्लोरिकल्चर कर रहे हैं। तो ये इंडस्ट्री भी तेज़ी से वहाँ बढ़ रही है। लोग यहाँ पर बिजनेस करने के बाद, फ्लोरिकल्चर करने के बाद एक्सपोर्ट कर रहे हैं। फ्रूट फार्मिंग का भी बहुत बड़ा क्रेज़ है। टूरिज्म इंडस्ट्री भी बहुत ज़्यादा तेज़ी से फल फूल रही है। क्यों? क्योंकि टूरिस्ट जितने ज़्यादा आएंगे उतनी स्टेट डेवलप होगी, वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप होगा और रियल एस्टेट का बिजनेस भी himachal pradesh में सुमार पर है, बूम पर है। ऑर्गेनिक फार्मिंग को लेकर भी himachal pradesh का नाम बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, क्योंकि ऑर्गेनिक फार्मिंग बहुत अच्छा बिजनेस उनको लग रहा है और भविष्य का बिजनेस है। क्यों? क्योंकि लोग हेल्थ को लेकर बहुत ज़्यादा कॉन्शियस हैं। अगला जो प्रदेश है वह है Uttar Pradesh. अब Uttar Pradesh बोलते के साथ ही ना लोगों को लगता है भौकाल है जी हमारा, तो तो भौकाल तो है ही Uttar Pradesh वालों का। लेकिन Uttar Pradesh सरकार इस समय पर व्यापार को डेवलप करने के लिए ना, स्टेट को डेवलप करने के लिए बहुत ज़्यादा रिफॉर्म कर रही है। सबसे पहले तो IT hub सबसे ज़्यादा Uttar Pradesh में बन रहे हैं। जब IT hub बनेंगे तो IT services भी तेज़ी से डेवलप होंगी। दूसरा, स्टेट गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ मिलकर अलाइन करके डेवलपमेंट कर रही है नए नए इंफ्रास्ट्रक्चर की और गुड कनेक्टिविटी के। और गुड कनेक्टिविटी के लिए उन्होंने क्या किया, अड़तालीस से ज़्यादा नेशनल हाईवेज वहाँ टच कर रहे हैं, छः से ज़्यादा एयरपोर्ट है, रेल कनेक्टिविटी बहुत स्ट्रांग होती जा रही है। और एक तरह से सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री, आपको पता है ना कि भाई इलेक्ट्रॉनिक गुड्स में अगर काम करना है, मैन्युफैक्चरिंग करनी है तो सेमीकंडक्टर डेवलप करना है। तो स्टेट गवर्नमेंट ये बात समझ गई कि यहाँ पे सेमीकंडक्टर से संबंधित इंडस्ट्री को लगाओ ताकि हम विदेशों पर आश्रित ना रहें। तो सेमीकंडक्टर से संबंधित इंडस्ट्री भी तेजी से आगे बढ़ रही है। अब इंडस्ट्री की जरूरत को पूरा करने के लिए जरूरत है लेबर की, तो रिच लेबर पूल वहां डेवलप किया जा रहा है, मतलब लेबर्स को भी ट्रेंड किया जा रहा है कि कैसे आप इंडस्ट्री के साथ मिलकर काम कर सकते हैं। साथ ही साथ फाइनेंशियल वायबिलिटी को मजबूत बनाने के लिए ना गवर्नमेंट ने इंसेंटिव बेस्ड पॉलिसीज डिजाइन की हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा इंसेंटिव इंडस्ट्रीज के पास आए और वो तेज़ी से डेवलप करें, और साथ साथ सब्सिडीज भी देना शुरू कर दिया है। तो ये था Uttar Pradesh. ध्यान रखिए, अब जो इंडस्ट्रीज मैं आपको बताने वाला हूं वो वो इंडस्ट्री हैं जो Uttar Pradesh में तेजी से फल फूल रही हैं। जैसे डिटर्जेंट फैक्ट्री, वहां पर सोप मैन्युफैक्चरिंग, डिटर्जेंट मैन्युफैक्चरिंग में बहुत अधिक स्कोप है, तो यहाँ ये इंडस्ट्री आप लगा सकते हैं। इससे संबंधित इंडस्ट्री कौन सी हो गई, पैकेजिंग इंडस्ट्री हो गई, ट्रांसपोर्टेशन संबंधित इंडस्ट्री हो गई। इसके अलावा Uttar Pradesh में लेदर गारमेंट इंडस्ट्री भी तेजी से फल फूल रही है। आप जानते हैं कि कानपुर तो एक पूरा स्टेट ही डेडिकेटेड है लेदर इंडस्ट्री के लिए। बैटरी मैन्युफैक्चरिंग का भी बहुत अधिक वहाँ स्कोप है। तो जब बैटरी मैन्युफैक्चरिंग होगी तो प्लास्टिक प्रोडक्ट से संबंधित बिजनेस भी वहाँ तेजी से डेवलप होंगे और उसकी डिमांड भी तेजी से होगी। साथ ही साथ एनिमल फीड प्रोडक्शन वहाँ बहुत ज़्यादा हो रहा है। अब पूरे भारतवर्ष में एनिमल को फीड करने के लिए जो भी डाइट दी जाती है, जो भी इंग्रेडिएंट दिए जाते हैं, उसका मैक्सिमम प्लांट Uttar Pradesh में लगा हुआ है। इसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक गुड्स का प्रोडक्शन करने के लिए भी स्टेट गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रही है। रिक्रूटमेंट एजेंसी, अगर देखिए जहाँ जहाँ इंडस्ट्री रेवोल्यूशन आएगा वहाँ ट्रांसपोर्टेशन रेवोल्यूशन आएगा, वहाँ IT industry का रेवोल्यूशन आएगा, वहाँ पर रिक्रूटमेंट से संबंधित बहुत अधिक बिजनेस होगा। तो सर्विस प्रोवाइडर्स जो हैं उनका बिजनेस तेजी से बढ़ने वाला है। तो Uttar Pradesh में आपको बेहतर बिजनेस की अपॉर्चुनिटीज मिलने वाली हैं। तो ये थी दोस्तों वो पांच ऐसी स्टेट जहां पर व्यापार करने की अपार संभावनाएं स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट मिलकर डेवलप कर रही हैं। अगर आप चाहते हैं ना कि मैं अगली पांच स्टेट आपको और बताऊं जिनमें से आपकी स्टेट भी आए, तो सबसे पहले ये बताओ कि स्क्रीन पर जो स्टेट्स दी हुई हैं उनके क्या नाम है। पांच स्टेट मैंने दी हुई हैं और जो लोग सही नाम बताएंगे ना यहां पर उनके लिए एक बोनस है। और बोनस क्या है, आप लोग जानते हैं कि बिजनेस ग्रोथ स्ट्रेटेजी का मैं कोर्स करता हूं, ROPE, result oriented programme for entrepreneur. Live class में इस कोर्स की जो फी होती है, जो ऑफलाइन क्लास होती है, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड होती है। उसी का ऑनलाइन कोर्स मेरी ऐप पर अवेलेबल है जिसकी फ़ी है फाइव थाउजेंड रुपीज़, डिस्काउंटेड है, ताकि उन लोगों के लिए जो हैवी फ़ी अफोर्ड नहीं कर सकते वो नॉमिनल फ़ी में वहाँ से कर सकते हैं। पहले पचास लोगों को जो ये पांच स्टेट के सही नाम बताएंगे ना, मैं उनको देने वाला हूँ एक गिफ्ट मेरी तरफ से फ्री ऑफ कॉस्ट। पहले पचास लोगों को वो डेढ़ लाख का कोर्स जो ऑफलाइन होता है, जिसको हमने ऑनलाइन में कन्वर्ट करके पाँच हज़ार का किया है, वो मैं आपको देने वाला हूँ फ्री। और तरीका क्या है, आप इन पांच स्टेट के नाम बताओ और हमारी टीम साथ साथ वहां पर एक कोई ईमेल आईडी भी दो ताकि हमारी टीम आपको कांटेक्ट कर सके, और फिर हम आपको एक एक्सेस देंगे हमारे उस कोर्स का। तो ये जो पांच स्टेट है वो कौन सी स्टेट है, कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ। इन्हीं स्टेट्स के बारे में क्या-क्या ease of doing business की पॉलिसीज हैं ये बताने वाला हूं, और इन स्टेट में कौन सा बिजनेस बेहतर चलेगा। लेकिन मेरा आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि हम इतनी रिसर्च करके ना वीडियोस बनाते हैं, बहुत मेहनत लगती है यार इन वीडियोस को बनाने में। अगर आप एक बार लाइक कर देंगे और एक कमेंट कर देंगे और चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे तो दो फायदे होंगे। नंबर वन, हमें एक मोटिवेशन मिलेगा, आपको फायदा क्या होगा कि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचेगा। कहते हैं ना कि कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपने काम कब शुरू किया है, फर्क इस बात से पड़ता है कि आपने कितनी तेज़ी से किया है। अगर आप तेज़ी से सब्सक्राइब करेंगे तो जल्दी वीडियो मिलेगी, जल्दी वीडियो मिलेगी तो जल्दी चीज़ों को सीखेंगे, जितनी जल्दी सीखेंगे उतनी जल्दी इंप्लीमेंट करेंगे। तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना साथ में, ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।